हो गया। मैं आप सभी जितने मेरे आ, प्यारे यहाँ पे फ्यूचर आईएएस ऑफिसर्स हैं, मैं आप सभी को मैं क्या बोलता रहता हूँ पता है? मैं आप सभी को बोलता हूँ कि दिल से कि आप सभी मेरे प्यारे फ्यूचर आईएएस ऑफिसर हो, लेकिन यार उससे भी कई गुना ज़्यादा मेरे दिल के आप सभी लोग करीब हो। सच बताऊं तो मैं मेरे यहाँ पे जितने भी आप सभी बच्चे मुझे देख रहे हो, आप सब मेरे भाई और बहन के समान हो। Honestly speaking with you my dear friends, इसलिए बहुत कम ऐसे बच्चे होंगे जिसको मेरे बैकग्राउंड के बारे में पता होगा कि मेरा पीछे का बैकग्राउंड कितना बिजी शेड्यूल है। मैं इतना कुछ करते होने के बावजूद भी मैं आप सभी से इतना टच रहता हूं। क्या सुबह नौ बजे से एक ऐसा इंसान जिसका सुबह नौ बजे से क्लास शुरू होती है और रात को बारह बजकर चालीस मिनट तक मैं क्लास लेता हूं, क्या किसी ने ऐसा कभी आपने ऐसा गौर किया है? इसका मतलब क्या होता है? इसका मतलब यार मैं unacademy पे तो मैं सर्विस दे रहा हूं unacademy पे, इसका मतलब ये नहीं कि मैं unacademy का एक सर्विस हो, सर्विसर प्रोवाइडर हूं, unacademy का मैं एक एजुकेटर हूं, unacademy का मैं एक एम्प्लॉय हूं। मैं unacademy मेरे लिए बाद में है, उससे पहले आप लोग मेरे हो, क्योंकि आप लोगों को मैं अपना भाई और बहन मानता हूं। सच बताऊं, जब मैं रात को सोता हूं तो पता है मुझे बहुत ज्यादा मुझे आ, मुझे ऑनेस्टली बताऊं तो मुझे कई बार नींद नहीं आती है। मुझे कई बार याद आता रहता है कि यार ये सुरभि श्रीवास्तव है। अब देखो जैसे सुरभि श्रीवास्तव है, ये बेचारी अपनी माँ के सपनों को पूरा करने के लिए दिन रात एक कर रही है। कई बार बहुत सारे ऐसे बच्चे होंगे, बहुत सारे ऐसे लड़के होंगे, ऐसे लड़कियों को ऐसे ऐसे आप भाई और मेरे बहन हो जिनको मैं कई बार कभी-कभी अचानक से आपके पास मेरा वीडियो कॉल जाता है, याद है व्हाट्सएप पे होंगे तो आपके पास मेरा व्हाट्सएप पे वीडियो कॉल जाता है, जाता है कि नहीं जाता है? इसका मतलब ये नहीं है कि मैं सच बताऊं, और मैंने कभी ये सोचा ही नहीं अपने आप को औरों के जैसे कि मैं unacademy पर मैं जॉब करता हूं, मैं unacademy का एक ये हूं और वो हूं। मैं ये समझता हूं नहीं यार ये मेरे भाई बहन है, इसलिए मैं आप सभी से बोलता रहता हूं क्या आप सभी लोग मेरे लिए सब कुछ हो, आप जो कहोगे मैं वो करूंगा, आपसे बढ़ के मेरे जीवन में कोई भी नहीं है, आप हो तो मैं हूं। मेरे पास पीछे पता नहीं कितने सारे अपॉर्चुनिटी थे, बहुत सारे अपॉर्चुनिटी थे। आज एक मेरा स्टूडेंट है सूरत से, मुझे फोन किया और मुझे बताया, पता क्या कह रहे हैं? कह रहे हैं सर आपको मैं देखता हूं सुबह नौ बजे से लेकर के रात को बारह बजकर चालीस मिनट तक, एक एक बजे तक सर आप क्लास लेते हो, सर आप तीन साढ़े तीन बजे तक जगते हो, सर ये आपकी क्या लाइफ है? ऐसे बोलते हैं, सर ये आपकी क्या लाइफ है, सर आप आओ मैं आपको पीडब्ल्यूडी का टेंडर दिला देता हूं। मेरी बात समझ में आ रही है? मेरा बहुत ही फेवरेट स्टूडेंट है, मेरा बहुत ही क्लोज है वो।
मैंने कहा वो बात ठीक है, लेकिन आप सब मेरे स्टूडेंट नहीं हो, आप सब मेरे लिए वो नहीं हो जो और एजुकेटर और टीचर आपके बारे में सोचते हैं। अब तक जितना ज्यादा मैं क्लासेस लिया हूं और आप सभी जितने बच्चे मुझे देख रहे होंगे, शायद इतना कभी किसी को आप लोगों ने ऑनलाइन आते हुए देखा होगा। प्लस पे देख लो, स्पेशल क्लास पे देख लो, फ्री स्पेशल क्लास, और चाहे आप यूट्यूब पे देख लो, क्या मैं आता हूं कि नहीं आता हूं? एक एक कोई ऐसा बच्चा नहीं होगा जिसके मैं कमेंट को नहीं पढ़ता हूं और मैं आपको आपके कमेंट का मैं रिप्लाई नहीं करता हूं। मेरे प्यारे भाई बंधु, मेरे प्यारे भाई और बहन, जितना भी तू मेरे साथ टिका हुआ है ना, तुम सब मेरा स्टूडेंट नहीं है, तू सब मेरा भाई है और बहन है, और तुम्हारा हक है, मेरा हक है, मैं तुम्हें जो भी कह के पुकार सकता हूं। कई बार मुझे, कई बार मुझे जब अंदर से सच बताऊं तो मुझे कई बार है ना, बड़ी अंदर से इतना कई बार मुझे खुशी होती है कि यार एक बच्चा फोन किया अभी, मैंने उसको तुरंत यूट्यूब के लाइव सेशन तक में मैंने बोला है, अरे ढोको लोलो है क्या, क्यों इतनी बार फोन करता है मेरे को, परेशान मत कर। और कई बार मेरे जैसे, सच बताऊं तो मैं इतना फैमिलियर, जितना मैं एक से डेढ़ साल में मैं यूट्यूब पे होने से हुआ हूं, इतना फैमिलियर मैं आज तक कभी मैं ऑफलाइन क्लास में भी नहीं हुआ था। अगर कोई बच्चा होगा यहाँ पे ऑफलाइन का, उसको पता होगा, जिसने मेरे से करोल बाग हो, चाहे दिल्ली में हो, चाहे कहीं भी आपने कहीं मेरे से क्लास लिया होगा, मुखर्जी नगर वगैरह कहीं भी, चाहे रोहतक हो, चाहे जयपुर, कहीं भी आपने मेरे से क्लास लिया हो, आपको पता होगा कि मैं सीधा क्लास में एंटर करता हूं, आगे से क्लास दिया और पीछे से निकल जाता हूं। मुझे बड़ा दिल को बड़ा तसल्ली मिलता है कि यार ऐसे ऐसे बच्चे हैं जो मैं कुछ भी कहता हूं तो कहीं सुन लेते। इसका मतलब ये नहीं है, ये इसका मतलब ये है कि ये बच्चा मेरे को टीचर नहीं समझता है, ये बच्चा कहीं ना कहीं ये मुझे अपना फैमिली, अपने परिवार का सदस्य मिलता है। और मैं आप, आपको बोल भी रहा हूं ये सारी बातें, तुम सबको जो भी मन में कभी भी आए ना, मेरा नंबर सबको आपके पास, सभी के पास मेरा नंबर है, नहीं है तो वीडियो के डिस्क्रिप्शन में देख लेना, लिख लो मेरा नंबर eight two eight five seven two seven nine six one, ये मेरा नंबर है। आप अपना भाई समझ के मैसेज कर दो कि सर मुझे आपसे बात करनी है, मैं आपको किस टाइम बात करूं, मैं जरूर आपको टाइम दूंगा, मैं आपको जरूर अपना टाइम दूंगा। लेकिन एक चीज जीवन में आप हमेशा ध्यान रखिएगा, अगर आप सभी लोगों ने इस सपने को अगर देखा है पूरा करना, यूपीएससी जैसे सपनों को अगर आपने देखा है पूरा करना, ठीक है ना, देखो इसको देखो, ये देखो आपको देखने आ रही है। सानवी हेलो करो एक बार, सानवी एक बार हेलो कर दो, हेलो करो, हेलो करो, बाय बाय कर दो, बाय बाय कर दो, बाय बाय करो। ये आपको बाय बाय नहीं करने वाली है, जाओ बाय बाय चले जाओ। आप सभी जितने स्टूडेंट्स हो, आप मुझसे जरूर पर्सनली बहुत अच्छे टच में हो। Good evening, good evening, good evening, good evening, good evening. लेकिन एक बात का ध्यान रखना मेरे भाई, जीवन में आप जो भी काम करने जा रहे हैं, जीवन में आप जो भी आप काम करने जा रहे हैं मेरे भाई, जो भी काम करने जा रहे हो, अगर आप पढ़ रहे हो तो पूरी सच्चाई के साथ पढ़ना, पूरी ईमानदारी के साथ पढ़ना। कोई माई का लाल नहीं है जो आपको जॉब ना देगा, और कोई ऐसा माई का लाल नहीं है जो आपके नाम को काट दे या आपको जॉब नहीं। अगर तुम इतना मेहनत करोगे ना अपनी ईमानदारी से, आप मुझे देखो, मैं मेरे से पहले आने वाले unacademy पे और यूट्यूब पे बहुत सारे लोगों ने सी सेट, सी सेट पढ़ाया है, बहुत सारे लोगों ने सी सेट पढ़ाया है, लेकिन आज मैं यहां पर अपनी मेहनत की वजह से हूं। अगर लॉकडाउन नहीं होता, अगर कोरोना नहीं होता तो शायद मैं नहीं आता। इसलिए मैं हमेशा बोलता हूं, आप खूब सारा मेहनत करिए, खूब सारा मेहनत करिए। अगर आपको किसी भी टॉपिक में प्रॉब्लम है तो उस टॉपिक को छोड़िए मत, उस टॉपिक को रगड़ के पढ़िए। आपको पता है यूपीएससी में बौद्धिज्म या जैनिज्म के हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, याद है कि नहीं है? मॉडर्न इंडिया से हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, डीपीएसपी से हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, प्रस्तावना प्रियम्बल से हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं, फंडामेंटल राइट्स हमेशा क्वेश्चन पूछे जाते हैं। जब ये पता है तो इसको क्यों नहीं अच्छे तरीके से पढ़ते हो? क्यों अभी भी बहुत सारे ऐसे बच्चे होते हैं जो केवल ये सोचते हैं कि मुझे पढ़ते रहना। और हाँ, एक बात मैं और बता दूं आप सभी को, मैं एक बात मैं दिखाना चाहता हूं, क्या आप सभी लोग ये चीजें दिख रहे हो? ये चीजें दिख रहा है आप सभी को? ये क्या है आप सभी को, क्या ये चीजें दिख रहा है? सर लास्ट डे मैंने क्या हुआ था जरा बता दीजिए। लास्ट डे शिद्दत से चाहत है मंजिल को और पूरी शिद्दत, बिल्कुल बिल्कुल, तभी तो मैं हमेशा बोलता रहता हूं। आज सुनो, मेरे मन में एक ही सपना है, मेरे मन में एक ही सपना है, मैं हमेशा आप सभी को बोलता रहता हूं, जिसमें है मेहनत करने का हुनर वही बन सकता है इंडिया का नंबर वन रैंकर, इंडिया में या यूपीएससी में नंबर वन रैंकर, अगर आपके अंदर मेहनत करने का हुनर है। आप सभी स्टूडेंट्स इस तरीके का डायरी जरूर बनाइए। अगर आप अभी ने डायरी बनाओगे, अगर आप अभी ने डायरी बना के मेंटेन करोगे, तो जब आप आईएएस बन जाओगे तो उसके बाद तो आपको करनी ही पड़ेगी, कम से कम उसकी आदत आप अभी तो लगाइए। देखिए जैसे मैं हूं, देखो ये मेरी डायरी है, अब देखो मुझे क्या क्या करना है। जैसे मान लो ये देखो मैं दिखाता हूँ ये मुझे क्या करना है। आप अगर आप ध्यान से देख रहे होंगे, देखो नाइट में ट्वेल्व फोर्टी में मीटिंग्स है, है ना, with Vaibhav Soni, point should be discuss. देखो आप सभी को दिख रहा होगा, देखो, और ये देखो फिर आपका नेक्स्ट हमारा एक और, ये देखो ये सारी के सारी मीटिंग्स है। ये देखो डेली का टारगेट आप लिखा करो, इससे क्या होगा, और आप उसको फाड़ दिया क्योंकि इतनी सारी चीजें याद नहीं होती है। और एक बात और बता दूं, जब भी हम रोज का टारगेट रोज करते हैं तो हमें बहुत अच्छी नींद भी आती है। ये बात याद है आपको? अगर आपने अपने टारगेट को बहुत अच्छे तरीके से कंप्लीट कर लिया रहोगे तो ऑटोमेटिकली आपको बहुत अच्छी नींद आएगी। अगर मान के चलो जिस दिन आपका टारगेट कंप्लीट नहीं है, आपने सोचा है कि मुझे लक्ष्मीकांत पढ़ना है, आपने सोचा मुझे सी सेट में ये टॉपिक खत्म करना है, लेकिन आपने नहीं किया है, तो सच बताओ तो सुबह उठने की आपको हड़बड़ी होगी, यार सुबह उठ के पढ़ना है, सुबह उठ के पढ़ना है, सुबह उठ के पढ़ना है, सुबह उठ के पढ़ना है। ये जो दिमाग में जो इस तरीके के जो वाइब्रेट जो घूमते रहते हैं ना, ये कहीं ना कहीं आपके दिमाग में एक वायरस की तरह इन चीजों का एक जन्म हो जाता है। कभी भी अगर आप रात को सोने जा रहे हैं तो सबसे पहले पूरा टारगेट को कंप्लीट कीजिए, पूरा दिन भर का टारगेट। मेरे पास बहुत सारी टारगेट्स होते हैं, मैं भी अपना टारगेट्स बनाता हूं। एक डायरी और देखो मेरा, ये देखो, ये तो मेरा टेम्पोररी डायरी है, ये तो रोज का हुआ, लिखा कंप्लीट किया, फाड़ के फेंक दिया। एक डायरी और देखो मेरा, ये देखो, ये देखो, फट तो नहीं गया, ये देखो मेरा एक और डायरी आपको दिख रहा होगा, देखो ये डायरी और है मेरा एक, इसमें भी मैं वर्क करता रहता हूँ। जब भी मुझे कोई काम होता है याद क्या करना है मंथ वाइज, तो मैं इसमें कर देता हूं। आप लोग भी ऐसा करो। और एक डायरी है ये मेरा जो परमानेंट है, जो मुझे अच्छी लगती है, जो मुझे हमेशा रेगुलर मोटिवेट करके रखता है, मेरे पास एक और डायरी है। आप लोग भी इन चीजों को अपने आप को इंप्लीमेंट करो, अपने आप को वर्क करने की कोशिश करो, क्योंकि पता नहीं क्या गिर गया। <laughs> हाँ, क्या गिरा? तार गिर गया ना। One second, one second, one second, one second. <laughs> क्या बताऊं, मैंने पेड़ पे मैंने लटकाने की कोशिश करी, पेड़ पे मैंने लटकाने की कोशिश करी, कहाँ हूं मैं, कोई बता सकता है मैं कहाँ पे हूँ? है? एक बच्चा देखता है, आप लोग कुछ पूछना है पूछते चलो, आपकी बातें दिमाग का ढक्कन खोलती है सर, पूछा करो। आपको क्या, क्या आपको लगता है मैं कहाँ हूँ? क्या मैं इस वक्त मैं दिल्ली में हूँ? क्या मैं इस वक्त हिमाचल में हूँ? क्या मैं इस वक्त मैं उत्तराखंड में हूँ? या इस वक्त मैं कहाँ हूँ? क्या कोई बता सकता है मैं कहाँ हूँ? <laughs> कहाँ हूँ बताओ? भूत <laughs> बताओ मैं कहाँ हूँ इस वक्त, आपको क्या लगता है? सर आपका प्रॉब्लम बताओ, क्या हुआ था परसों? देखिए मेरी प्रॉब्लम एक, अब प्रॉब्लम से एक बात बताता हूँ। साउथ अफ्रीका में कुछ बच्चे कह रहे हैं, साउथ अफ्रीका में, अफ्रीका में कुछ बच्चे कह रहे हैं अमेजन, कुछ बच्चे कह रहे हैं सर कसौली में हो। सोचो जरा कहाँ पे हूँ, उत्तराखंड में हो। कुछ वक्त कह रहे हैं कि सर आपकी एडवाइस बहुत ही मोटिवेशन करती है, सर घर के जंगल में हो। <laughs> सर प्लीज एक दिल्ली मीटअप रख लो। शिवानी पाठक दिल्ली में दिल्ली मीटअप रखूं? बिल्कुल रखूंगा दिल्ली का मीटअप। आप कहाँ रहती हो जरा, आप कहाँ रहती है मुझे बताओ। फॉरेस्ट में हो आप सर, आप कहाँ रहते हो ये मुझे बता दो, कौन से जगह आप रहते हो? आईएएस ऑफिसर्स के अगर मैनेजमेंट करना जरूरी है तो लॉकडाउन में जो एक आईएएस ऑफिसर ने स्लैब मारा था वो ठीक था? इंद्राक्षी पॉल ने ऐसा क्वेश्चन पूछा। बिल्कुल वो गलत था, मैं कहाँ कह रहा हूं भाई, इतनी तो आईएएस ऑफिसर्स के अंदर इतना तो कॉम-, ऐसा देखिए कुछ लोग होते क्या है ना, जैसे ही उसको पावर मिलता है ना तो उसको, उसको अपने आप उसको मिसयूज करने लग जाते हैं। वो सोचता है कि मैं ही सब कुछ हूँ। भाई अगर मान के चलो, अगर मान के चलो इंद्राक्षी, अगर तुम एक आईएएस ऑफिसर बनोगी, कम से कम तुम जहां जाओगी, चाहे तुम्हारी माँ का ही उम्र का है, तुम्हारे बाप की उम्र का वो बंदा हो, इतना तो तुम्हारे अंदर, तभी तो यूपीएससी ने एक सब्जेक्ट को इंट्रोड्यूस किया जिसको हम बोलते हैं एथिक्स। एथिक्स क्या है? एथिक्स के बाद एथिक्स को आप पढ़ के देखना ध्यान से, तभी तो एथिक्स अच्छा है। वो, वो उस टाइम क्या आईएएस थे सर, जिस टाइम मुझे लग रहा है कि उस टाइम उन्होंने एथिक्स वगैरह नहीं पढ़ा था, उन्होंने बहुत गलत किया। इतना तो कॉमन सेंस होना चाहिए ना कि एटलीस्ट जो हमारे माँ और बाप के उम्र का है हम उनका इज्जत तो करें, उनकी भी तो अपनी पर्सनल लाइफ है, उनको भी तो इज्जत करें। वो बहुत गलत किया था, ये मैं कहना चाहता हूँ। हाँ वेरी गुड। और बताओ, और कुछ पूछना है? हाँ देखो सर कह रहे सर आपका, हाँ सर मैं आपसे पर्सनल बात करनी है। बिल्कुल कर सकते हो, पर्सनल बात कर सकते हो। सोशल वर्कर काम करती है, खुद को बहुत बड़ा समझता है, ऐसा कुछ। गुरुजी दुनिया में लिया घुमा मिला उनको दूसरा का एसएसएम। गुरुजी सर जी वो गलत है, त्रिपुरा में भी हुआ था और दूसरे सिटी में थी। सुनिए एक बच्चे कहने कि सर आपको क्या प्रॉब्लम हो गया था। देखिए मैं आपको हमेशा बताना चाहता हूँ प्रॉब्लम का मतलब क्या है। अगर आपको मैथ्स में किसी क्वेश्चन में प्रॉब्लम है तो इसका मतलब क्या करोगे आप, खुद से सोचो। अगर आपके कोई भी क्वेश्चन है, अगर आपको उसमें प्रॉब्लम है तो आप क्या करोगे भाई, आप उसका सॉल्यूशन फाइंड करोगे, उसका आप सॉल्यूशन फाइंड करोगे। तो किसी के भी जीवन में कितना भी बड़ा प्रॉब्लम होगा, उस प्रॉब्लम का मतलब ही है कि सॉल्यूशन फाइंड करना। मेरे जीवन में भी बहुत बड़ा प्रॉब्लम होता है, आपके जीवन में हो रहा है, जीवन का एक हिस्सा है प्रॉब्लम, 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 सुख दुख का एक हिस्सा है। था मेरे जीवन में कुछ प्रॉब्लम्स, लेकिन उम्मीद करता हूं भगवान से ऐसे दुआ करता हूं कि बहुत ही जल्दी इस टाइप की प्रॉब्लम्स को दूर हो जाए। ठीक है, आप लोग भी अपनी अपनी पर्सनल बातें पूछ सकते हो, जिसको भी जो जो चीज पूछनी है। हाँ बिल्कुल सॉल्यूशन फाइंड ना था प्रॉब्लम कभी भी। अगर आज मैं बता दूं, ध्यान रखिएगा, देखिए दो टाइप के आदमी होते हैं, एक होते हैं आम आदमी। आम आदमी का जीवन पूरा दर्द से भरा होता है। अब सुनो ध्यान से, आम आदमी का जीवन पूरा दर्द से भरा होता है, और एक होता है महान आदमी। उस महान आदमी का जीवन हमेशा चुनौतियों से भरा होता है, उसके सामने एक पे एक चैलेंजिंग होते हैं। अब आप डिसाइड करो कि आप क्या हो, क्या आप आम आदमी हो, क्या आप महान आदमी हो? मुझे आप कमेंट करके बताओ मेरे प्यारे भाई बहनों। मैं आपको पढ़ाता ही नहीं हूं, आपने देखा होगा क्लास में पढ़ाने के साथ साथ मैं आपको कहता हूं तुम इतना मेहनत करो, इतना मेहनत करो, इतना मेहनत करो कि तुम जिस जगह खड़े होंगे ना उस जगह की वैल्यू तुम्हारे वजह से बढ़ जाए।
उस जगह की वैल्यू तुम्हारे वजह से बढ़े, बढ़ जाए, ना कि उस जगह की वजह से आपकी वैल्यू बढ़ जाए। समझ में आ रहा हो कि मैं क्या कहना चाह रहा हूं? खूब मेहनत करिए, खूब मेहनत करिए, खूब मेहनत करिए। कल को आप कहीं भी जाके खड़े होंगे, कल को आप कहीं भी जाएंगे, आपकी वैल्यू ऑटोमेटिकली आपकी, आपसे उन चीजों की वैल्यू बढ़ जाए। इसलिए आपके जीवन में क्या बनना चाहते हो? बिल्कुल बच्चा सब बच्चे ने कमेंट किया कि सर महान आदमी। Guruji, I am, I am, uh, in my childhood I has hesitated with maths, I didn't realize the importance. Delete क्यों कर दिया मेरे बच्चे? सर जी हमको तो आप ही, uh, आप ही जज करेंगे हमारे दोस्त। सर मुझे अपना फैमिली के एनवायरनमेंट और मेरी गांव की सोसाइटी को चेंज करना है। बहुत अच्छा। गुरुजी सीसेट का कुछ टॉपिक अंडरस्टैंडेबल नहीं होता है, what I do? हमेशा रेगुलर देखता रहो, रेगुलर देखा करो। सर आप मुझे हमेशा मोटिवेट करते हो, सर आप मुझे हमेशा, तो आपको मैंने क्या बताया, मैंने आपको यही बात बताया कि हमें महान आदमी बनना है और महान आदमी के बीच में हमेशा चुनौती होता है, हमेशा चैलेंजिंग होता है और उस चैलेंज को फेस करना है। मैं हमेशा कहता हूं मेरे प्यारे बच्चों, इसलिए कभी भी अपने आप को डरना नहीं चाहिए, कभी भी अपने आप को छोटा मत सोचो। ये मत सोचो कि आप किसी गांव से पढ़े हुए हो, ये मत सोचो कि आपको इंग्लिश नहीं आती है, ये मत सोचो कि आप हमेशा जलेबी वाली स्कूल से पढ़े हो, कोई आपके बगल में बैठा हुआ बैठी हुई है वो बर्फी वाले स्कूल से पढ़े हैं। ये मत सोचो कि आपके माँ बाप बहुत गमीर, गरीब हैं। भाई साहब बिल गेट्स कहते हैं आप गरीब घर में पैदा हुए ये तो ठीक है, आप गरीब घर में पैदा हुए ये ठीक है, लेकिन अगर आप गरीब ही मर गए ये तो पूरी की पूरी की पूरी पूरी कयामत की गलती आपकी है। मेरी बात समझ में आ रहा है? कम से कम आप, आपको मनुष्य का जीवन मिला है, आपको नहीं पता इसके बारे में क्या रहस्य है। मैं आपको सच बता दूं, एक इंसान जितना सोच सकता है ना, कहीं उससे ज्यादा कर सकता है। आप, आप ये आईएएस बनना तो छोटी सी चीज है यार, आईएएस बनना तो बहुत छोटी सी चीज है। आईएएस बनना this is not a big deal. सबसे बड़ी चीज है कि अपने आप को बदलना, अपने आप को चेंज करना। जब तक आप अपने आप को नहीं बदलेंगे, अपने आप को मेहनत करने के हुनर को नहीं डेवलप करेंगे, तब तक आप कुछ नहीं कर पाएंगे, कुछ नहीं कर पाएंगे। और आईएएस बनने से पहले आपको अपने आप को बदलना होगा। दिन हो चाहे रात हो, आपको मेहनत करने से पीछे नहीं हटनी चाहिए। आईएएस बहुत ही छोटी चीज है। आप देखो ना, बहुत सारे लोग सोचते हैं कि मैं आईएएस बनूंगा तो मैं ये कर दूंगा वो कर दूंगा। आज मैं बता दूं, एवरेज बता दूं, हर साल, हर साल टोटल एवरेज के जितने लोग आईएएस बनते हैं ना, उसमें से फाइव टू टेन परसेंट लोग आईएएस जैसे जॉब से लोग रिजाइन दे रहे हैं, क्योंकि उनके बस की नहीं है।
पढ़ के तो बन जा रहे हैं लेकिन उसको रिजाइन दे के छोड़ दे रहे हैं। आप देखो रोज आए दिन टीवी पे ऐसे घटनाएं आती है। कई सारे टॉपर्स, 2009 का टॉपर्स फैसल सास, कई सारे लोगों ने छोड़ा, पता नहीं कितने सारे। हमारे unacademy के founder doctor Roman Saini sir, उसने भी जॉब को छोड़ा। उनको पता चल गया कि यहां मेरे लिए कुछ भी नहीं है, आईएएस बिल्कुल छोटी सी चीज है, मुझे एक ऐसा इंसान बन के निकलना है, मुझे यहां से गांव-गांव के लोगों को फ्री में एजुकेट करना है। तभी तो आपको बहुत सारी क्लास फ्री में मिलती है। ऐसे बंदों को आपको सलाम करना चाहिए, ऐसे बंदों के बारे में आपको कुछ ऐसे जरूर लिखना चाहिए। Sir if you feel distress during study because of unknown case may be for not, इतना लंबा चौड़ा मत लिखो। सर हर छह सात दिन में लो फील होने लगता है, खुद को एनर्जेटिक रखने चलता है। सर मुझे मेरी इंडिया की वैल्यू और उसके पुराने लेक्चर्स, लक्ष्मी सिंह कह रही हैं जब से आपके सीसेट के लिए ज्वाइन किया हूं तब से बहुत अच्छा लगता है sir. Sir our behaviour depend करता है हम महान हैं या नहीं। गुरु आप बनाएंगे बड़े, अब नज़र में हमारी जो भी दर्द है हमको आप दवा है। बहुत सारे बच्चों के कमेंट्स आते हैं, मैं आपके कमेंट्स को पढ़ रहा हूं। दिव्या गुप्ता, मेरी थिंकिंग है सर गलत को गलत बोलने के लिए हमें सही जगह पर होना बहुत ज़रूरी है। वो सही जगह आईएएस पोस्ट है। दहेज एक गलत चीज है बट लोग समाज को बनाया कानून है। अब सुनो मैं बताता हूँ दहेज के बारे में बात बताता हूँ। आजकल हमारे भारत देश में, आजकल नहीं हमारे भारत देश में ये बहुत ही खराब मानसिकता है। लोग लड़कियों को देखने जाते हैं तो तीन से चार पांच लोग, छह लोग, सात लोग, आठ आठ लोग, दस दस लोग जाते हैं। ये बहुत गलत बात है। और मैं तो कहना चाहता हूं कि ऐसे बाप और ऐसे बेटे वो जाए अगर आज के टाइम में लड़की को देखने, बहुत सारे लोगों को मैंने कुछ सुनने में आता है, इस पे लिखवा ले कि मैं भिखमंगा हूं, मैं भिखमंगा हूं। लड़का भी लिखे, लड़का का बाप भी लिखे कि मैं भिखमंगा हूं, मुझे इतने लाख रुपए चाहिए तब जाके शादी करूंगा। मैं आपको एक ही बात बता सकता हूं, मेरी जितनी भी यहाँ पे बहनें अगर आप मुझे देख रही हो तो you can not change. आप इस जो एक परंपरा चलती आ रही है, मेरी बात समझना, आप देश के कानून को नहीं बदल सकते। ये लोगों के मन में बैठा हुआ है। कुछ लोग ऐसे समाज में गंद लोग हैं जो यहाँ पे उनको लिख करके जाना चाहिए लड़कियों को देखने के लिए कि मैं भिखमंगा हूं, मुझे चाहिए। अरे मूर्खों, तुम्हें तो इतनी अच्छी लड़की दे रही है, एक लड़की का बाप तुम्हें एक साक्षात लक्ष्मी दे रही है जो तुम्हारे घर में रहेगी, तुम्हारे बारे में सोचेगी, पूरे अपने आप को सरेंडर कर रही है। इससे बड़ी चीज है क्या लोगे, क्या लोगे, you know. तो मेरा ये कहने का मतलब है कि आप कानून को चेंज नहीं कर सकते।
आप एजुकेट बनिए, आप शिक्षित होइए। अगर आप एजुकेटेड नहीं होंगे, अगर आपके अंदर दिमाग का ढक्कन नहीं खुलेगा, जितनी सारी लड़कियां मैं हमेशा कहना चाहता हूं, आप जब तक अपने दिमाग का ढक्कन नहीं खोलेंगी तब तक कुछ नहीं हो पाएगा। अगर आपका दिमाग का ढक्कन खुल गया तो ऑटोमेटिकली आप क्यों नहीं ऐसे सोचती हो कि मैं लाइफ में आकर के मैं कुछ ऐसा करूंगी ताकि मैं लोगों का रोल मॉडल कर सकूं, लोग लोगों के रोल मॉडल बन सकूं, लोग मुझे रोल मॉडल माने कि नहीं अगर मुझे बनना है तो मैं दिव्या जैसी बनूंगी। दिव्या देखो, दिव्या आज कहां है, कितने सारे लोगों के लाइफ को चेंज कर रही है, उसके वजह से कितने घर में चूल्हे चौके चल रहे हैं। ऐसा सोच रखो। समझ में आ रही है मेरी बात? इस मानसिकता को रखना चाहिए। फिर देखो कहां से कहां कितना समाज में चेंज आता है, कितना सोसाइटी में चेंज आएगा, बहुत बड़ा चेंज आएगा। और ये इस मानसिकता के साथ वर्क करो। और रोशन चौधरी बोल रहे हैं सर एजुकेटेड लोग ही ज्यादा लेते हैं, तभी तो मैंने कहा कि वो भिखमंगे यहाँ पे लिखा लेना चाहिए। अगर सर आप टॉपर्स के बारे में कुछ बता रहे थे, उनके टॉपर्स बनने के राज बताइए, निशा मौर्य। और बहुत सारे सर हमारा कोर्स कंप्लीट नहीं हो पा रहा है, क्या करूं? इसके लिए मैं बहुत ही जल्दी मैं एक सेशन लेने वाला हूं, इसी तरीके का सेशन लूंगा, वो जूम के थ्रू लूंगा, जिसमें आप सभी लोग मेरे साथ पर्सनल कनेक्टिविटी रहेंगे, जहां पर मैं आप सभी से दिल से दिल तक की बातें करूंगा। और अनिल कुमार वर्मा कह रहे हैं कभी कभी ऐसा लगता है कि कभी कभी दिन के लिए बाहर कभी आए, माइंड पूरा खिचड़ी बन गया है, बट बट फॉर सोचता हूँ टाइम खराब होगा। नहीं नहीं, ऐसा मत सोचा करो कि टाइम खराब होगा। सर आप कुछ लैंग्वेज के बारे में, हाँ कहने लैंग्वेज के बारे में बता दूं, ये भी मार्केट में भ्रांतियां हैं, ये भी मार्केट के अंदर भ्रांतियां हैं मार्केट में कि अगर हम हिंदी मीडियम के हैं तो केवल हमें हिंदी मीडियम ही लिखनी चाहिए, अगर हिंदी मीडियम इंग्लिश मीडियम के हैं तो केवल हमें इंग्लिश मीडियम ही लिखनी चाहिए, अगर हम पंजाबी मीडियम के हैं तो हम केवल पंजाबी लिखें तो ही सही है, उड़ीसा उड़िया के हैं तो उड़िया ही लिखें, ऐसा कुछ भी नहीं है भाई। अगर आप हिंदी मीडियम के और आपको लगता है कुछ क्वेश्चंस का आंसर अगर आप इंग्लिश में दे सकते हो, अगर आपको लगता है कुछ क्वेश्चंस का आंसर आप इंग्लिश में दे सकते हो तो दो, ये मैं रहस्य बता रहा हूं। यूपीएससी आपके, आपके लैंग्वेज का टेस्ट नहीं कर रही है, यूपीएससी आपके अंदर थॉट प्रोसेस का चेंज कर रही है, आपके अंदर नॉलेज का टेस्ट कर रही है कि क्या इस क्वेश्चंस का आंसर एग्जैक्टली जानते ही नहीं जाता। कमेंट सेक्शन में बताओ यस या नो। लैंग्वेज का टेस्ट एक कंपलसरी पेपर होता ही है, वहां पे तो आपका चेक हो ही गया, फिर आप ऐसे क्यों सोचते हो? या किसी का लिटरेचर है, वहां तो टेस्ट हो ही गया। तो ये सबसे बड़ी प्रॉब्लम्स हो रही है, ये सब चीजें बहुत कम बच्चों को पता है, मैं सच बता दूं।
ये बहुत कम लोगों को पता है, ये बहुत कम लोगों को पता है। सर आप प्लीज मेरा डाउट भी क्लियर कर दो कि अगर ऑप्शनल में हिंदी मीडियम होने के बाद मैं इंग्लिश के ज्यादा वर्ड यूज कर सकता हूं क्या, प्लीज सर। ऑप्शनल तुम हिंदी मीडियम होने के, अच्छा ऑप्शनल में, और ऑप्शनल में आपका क्या हिंदी लिटरेचर है तब थोड़ी ना यूज करोगे। अगर आपका ऑप्शनल का कोई पेपर, जैसे मान लो ज्योग्राफी है, ज्योग्राफी आप हिंदी में दे रहे हो, हिंदी मीडियम में, तो वहां पे इंग्लिश का वर्ड यूज कर लो, कोई दिक्कत नहीं है, बिल्कुल नहीं दिक्कत है। ये मैं आपको बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात बता रहा हूं, ये सब चीजें कोई जल्दी आपको बताएगा भी नहीं, सच बात। क्यों? क्योंकि बहुत कम लोगों को इसके बारे में रियलिटी पता है। और तभी medium wise result, English medium का रिजल्ट देखो कितने अच्छे आ रहे हैं, हिंदी माध्यम के बच्चे का रिजल्ट कम आ रहे हैं, वो भी इंग्लिश हिंदी मीडियम उसी का रिजल्ट आ रहा है जो ऑलरेडी जिसने कहीं कहीं से बीटेक उटेक कुछ किया हुआ है। और सर हाँ सोनम यादव बता तो दिया सर, क्या रीजनिंग और कॉम्प्रिहेंशन को कवर करके मैथ के लिए आप हो तो क्या प्री क्लियर हो जाएगा? भाई क्यों नहीं होगा प्री क्लियर? सी सेट की पूरी जिम्मेवारी मेरी है। अगर आपको लगेगा बाय the way कि सी सेट मेरे से और टफ लग रहा है, सी सेट मुझे और प्रैक्टिस करना चाहिए, तो मैं आप सभी को कहना चाहूंगा unacademy पर 3 मंथ वाला हो वो वाला ले लेना, कोशिश कर लेना, देख लेना, वरना मैं तो कराता ही हूं। अच्छा एक बात बताओ, एक बात बताओ, एक बात बताओ सर, सी सेट की बुक बता दो। कोई बुक नहीं है, मेरी क्लास काफी है। एक बात बताओ, मैंने आपको, मैंने आपको एवरेज कराया, बता दो जरा एवरेज के अंदर टोटल कितने क्वेश्चन, एवरेज अभी, अभी एवरेज पढ़ा रहा, क्या पढ़ा रहा था मैं अभी आपको, अभी मैं आपको क्या पढ़ा रहा था मैं भूल रहा हूं, थोड़ा सा रुक जाओ। रात को क्या पढ़ा रहा था? है? डाइस नहीं, नहीं डाइस तो हाँ डाइस पढ़ा, सॉरी डाइस नहीं पढ़ा रहा था, डाइस तो कल पढ़ाया हूं। डाइस के अंदर बता दो मैंने अभी तक टोटल कितने क्वेश्चंस कराए, काउंट करके देखो डाइस के अंदर कितने क्वेश्चंस कराए, नंबर सिस्टम देखना टोटल कितने क्वेश्चंस कराए। आप देखो अभी भी, फिर भी अभी डाइस खत्म नहीं हुआ है, नंबर सिस्टम अभी खत्म नहीं हुआ है। आप देखो, देखो आपको खुद ब खुद, खुद ब खुद आपको रियलाइज हो जाएगा। एस सी एफ एल से मैं आपको करा रहा था, उसके अंदर देखो कितने क्वेश्चंस कराया हूं, फिर भी मैंने खत्म नहीं किया। इतना क्वेश्चंस करने के बाद क्या आपको लगता है कि रुकेगा? इतना क्वेश्चंस करने के बाद लगता है कि आपका प्री, आपका प्री रुक जाएगा? बिल्कुल नहीं रुक जाएगा मेरे प्यारे भाई। मैं आपको एक बात और बता दूं सभी बच्चों को, अभी तो और कराऊंगा, और जितनी भी मैं क्लास लेता हूं ना हमेशा हर, देखिए क्योंकि आप प्लस के बच्चे नहीं हो, जो प्लस के बच्चे उनके इकट्ठे आप उनके नोट सोर्स बन जाते हैं, उनके टाइम भी सेविंग्स हो जाती है। लेकिन आपकी मजबूरी है, पैसा आपके पास नहीं है, फिर भी मैं आपको अपना एक्स्ट्रा टाइम देके बता रहा हूं। तो जब भी आप पढ़ते हो, नो अभी क्या कर रहे हो, क्या कर रहे हो, इधर आओ, आ जाओ, आ जाओ, आपको थोड़ा मिला देता हूं, आ जाओ, आ जाओ, आ जाओ, मिला देता हूं।
इसको थोड़ा सही से तैयार करो तो। ये देखो, हेलो कर दो, हेलो करो, ऊपर हेलो करो, ऊपर, ऊपर देखो, ऊपर, ऊपर उधर देखो, हाई करो, हाई करो, हाई, ऐसे हाई करो, हाई करो, नहीं करोगे, सो के उठाए, बाय। ये सो के अभी उठा हुआ है, ठीक है। पीछे का बैकग्राउंड आपको कैसा लग रहा है, साउंड कैसी आ रही है? हाँ, only attend the always live session. क्या एक ही पेपर में हम अलग अलग चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना, अगर जो बच्चा फर्स्ट टाइम देख रहा है, ठीक है, जो बच्चा फर्स्ट टाइम देख रहा है, आप सभी लोग सब्सक्राइब जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। और किसी को कुछ पूछना है तो पूछते चलिए। सर हर दिन कैसे मोटिवेट रखे, कभी-कभी लगता है सर कि हमसे नहीं हो पाएगा, ऐसा क्यों सोचते हो? जिसको लगता है कि नहीं हो पाएगा हमसे, उसके लिए तो मैं हूं ही यहाँ पे। यूट्यूब पे क्लास लेता हूँ, unacademy के ऐप पे हर जगह क्लास लेता हूँ। जब ज़्यादा दुखी हो तो मुझे बता देना, ठीक है ना, और उसका भी सॉल्यूशन मैं ले, लेके, लेके आ रहा हूँ, उसका भी सॉल्यूशन लेके आ रहा हूँ, जो आपको हर दिन मिलेगा, डेली मिलेगा और हमेशा मोटिवेट रहोगे। एक ही तरीका है उसके लिए, अगर आप डिमोटिवेट होते हो, एक ही तरीका है कि आप पढ़ना चालू करो, रेगुलर पढ़ो, प्रीवियस क्वेश्चन पेपर से दूर मत भागो, और मेंस सॉरी और जितने भी सिलेबस है उसको आप अभी सानवी क्या कर रही हो तुम, है ना, उस जो मेंस है, जो भी आपके <laughs> आ, क्या कहते हैं, आ, जो भी आपके सिलेबस है उसको बार बार रट लो और कुछ मत करो। अपने नोट्स को रिवीजन बार बार करो। पता है ना मैंने आपको रिवीजन का तरीका बताया था, एक चीजों को पढ़े हुए चीजों को पांच बार महीने में रिवाइज करनी है। कितनी बार रिवाइज करनी है? पांच बार। जिसने पांच बार कर लिया वो जीवन में कुछ भी कर सकता है, कभी भी कर सकता है। ऐसा हो ही नहीं सकता है कि आप से ये एग्जाम क्लियर नहीं होगा। एक, तीन, सात, चौदह, तीस, पांच बार रिवाइज करो। और मैं आपको से एक बात बता दूं, मैंने तो आज तक कभी किसी को देखा ही नहीं जिसका एग्जाम क्लियर ना हुआ हो, जिसने पढ़ाई पढ़ाई किया हो। जब तक पढ़ोगे नहीं तब तक बढ़ोगे नहीं, पढ़ना तो पड़ेगा। ये आईएएस जैसे एग्जामिनेशन इतना आसान भी नहीं है, लेकिन जो इसके लिए सिस्टमेटिक तरीके से पढ़े तब पता चलता है। हर दिन लगता है कि कुछ नया है, कुछ नया है, कुछ नया है। तो रूटीन फॉलो नहीं हो पाता, ये गलत बात है ना। रूटीन तो फॉलो करना पड़ेगा। अगर आप अभी नहीं रूटीन फॉलो करोगे तो सिलेक्शन होने के बाद कैसे रूटीन फॉलो करोगे? यस सर, डेट कैसे याद रखे, हिस्ट्री ऑल।
गुरुजी एक एक बच्चों का बार बार question. Ankit Yadav sir maths में कितना टॉपिक है? अंकित यादव मैथ्स में कितना टॉपिक है? गिने चुने सोलह सत्रह टॉपिक आप कर लो, आप ऑनेस्टली साफ पास हो जाओगे। उसके अंदर और आठ भी, फिफ्टी परसेंट भी टॉपिक कर लोगे ना, दस पर दस से बारह भी, तो भी आप पास कर लोगे, ठीक है ना। और सर आप जूम पे क्लास कब लो? क्लास नहीं होगी जूम पे, वहाँ पे जूम इंपॉर्टेंट सेशन होगा। सर मुझे लैंग्वेज के बारे में बहुत डाउट है, मैंने बता दिया लैंग्वेज के बारे में। गर्ल फ्रॉम हिमाचल, सर मैंने कोचिंग ली है पर टाइम टेबल और डेली टारगेट इतने प्रॉब्लम आ रही है, क्या करें सर? इसका भी सॉल्यूशन बहुत ही जल्दी मैं लेकर के आने वाला हूँ। वो एक आप सभी स्टूडेंट्स के लिए अपॉर्चुनिटी होगा। या चाहे आप इस जहां भी देख रहे हो इस वीडियो को, चैनल पे आप सब्सक्राइब कर लो और मेरे टेलीग्राम के साथ कनेक्टिविटी रहो। अगर आप फर्स्ट टाइम भी देख रहे हो तो मेरे व्हाट्सअप को अच्छे तरीके से व्हाट्सअप पे आप सभी लोग कनेक्टिविटी रहो। अपने फ़ोन नंबर जो आप अपना मोबाइल नंबर्स है व्हाट्सअप पे आप मैसेज करना, अपना अपना नंबर जो है सेव करवा लेना, स्टेटस देखते रहना और एजुकेशनल बैकग्राउंड आप अपना प्लेस जरूर बता देना, ठीक है। अपना प्लेस जो है ना आप सभी लोग है ना जरूर बता देना। और सर क्या विदाउट कॉम्प्रिहेंशन के सीसर क्लियर हो सकता है? नेहा बिल्कुल हो सकता है, विदाउट कॉम्प्रिहेंशन बिल्कुल हो सकता है। सर जब मोबाइल टाइम टाइम पर अपने आप को अपडेट करता रहे तो क्या हम भी तो अपने आप को डेली अपडेट कर सकते हैं? बिल्कुल। देखो बहुत अच्छा, ये सबिहा खान जो है ये मेरी प्लस की स्टूडेंट्स हैं, ये unacademy प्लस पे ये सब्सक्रिप्शन लिया है और ये वहां से पढ़ रही है। इसकी भी घर की स्थिति बहुत खराब है। ये ऐसे जगह से बिलोंग करती है, आपको पता है छत्तीसगढ़, लोग छत्तीसगढ़ को कितना पिछड़ा हुआ राज्य समझते हैं। वहां की ये बेटी जैसे तैसे पैसे को इकट्ठा करके और आज यूपीएससी एग्जाम की तैयारी कर रही है। और इसका दिमाग का सोच देखो कितनी अच्छी बात कह रही है। कह रही सर जब टाइम टाइम पर मोबाइल अपडेट करता है अपने आप को, अपने अपने नए नए सॉफ्टवेयर को लेकर के आता है, बेटर चलने के लिए अपने आप को अपडेट करता है, तो क्या हम अपने आप को अपडेट नहीं कर सकते? आप सभी लोग इनको कॉन्ग्रेचुलेशन बोलो, इनको thank you so much बोलो। कितनी अच्छी शब्द बोली है, शब्दों में बहुत गहराई है। जो ना इसको दिमाग पर लगाए वो तो समझ लो महाबुद्धू है। आपको भी अपने आप को अपडेट करना पड़ेगा, अपडेट करना पड़ेगा। हर रोज आने वाले दिन को आपको चैलेंजिंग लेना पड़ेगा, आपको चैलेंज करना। ये दिन आती है आपको चैलेंज करने के लिए कि तुम हर एक दिन आने वाले दिन को तुम कितना खुशी खुशी तुम दिन को जीते हो, कितना हंसते खेलते हुए आप अपना टारगेट कंप्लीट करते हो, हंसते खेलते हुए अपने आप को इंप्रूव करते हो। मैं बार बार कहता हूं आप सभी को प्रूव नहीं, अरे ये क्यों इतना शोर हो रहा है, लेके जाओ, बिना मतलब कि जितने पक्षी उक्षी हैं सब भाग जाएंगे, <laughs> लेके जाओ यहां से। <laughs> आराम से मैं मतलब बहुत अच्छा फील हो रहा है, ऐसा फील हो रहा है सच बताऊं आपको कि मैं आराम से मैं जंगल में बैठा हूँ, ठीक है ना, मेरे पीछे पीछे एकदम सारे के सारे पानियां बह रही है ऐसा पीछे से एकदम बहुत अच्छा साउंड आ रहा है। आज, आज मैंने बहुत अच्छा फील हो रहा है, बहुत अच्छा फील हो रहा है। <laughs> आप बताओ आपको कैसे फील हो रही है? बिल्कुल पॉजिटिविटी। सर आप मुझे व्हाट्सअप का लिंक नहीं दिया, व्हाट्सअप का नंबर जिसके पास नहीं है लिख लो। हर रोज टारगेट पूरा करना है, बहुत मजा आता है। क्यों नहीं? तो अगर आप हर रोज जब तक टारगेट नहीं पूरा करोगे, अगर आप हर रोज अगर आप अब अपना अगर टारगेट नहीं पूरा करोगे तब तक आपको अपने आप को चैन नहीं होगा। एक आईएएस ऑफिसर जब आईएएस बनता है तो उसका सुबह से लेकर के शाम तक के उसके टारगेट्स लिखे होते हैं, उसके वर्क करने का टाइम टेबल्स लिखा होता है। आज कहाँ जाना है, आज किसको गोली मारनी है, आज कौन सा जमीन को सुलझाना है, आज कौन से स्कूल में जाना है, कौन से प्रिंसिपल को देखना है, कहाँ जाना है, स्कूल का उद्घाटन करना है, कौन से क्या फैसला करना है, उसकी सारी की सारी चीजें लिखी होती है, चाहे आईएएस हो चाहे आईपीएस हो। क्या आपको नहीं लगता है कि आपके अंदर ये सारी चीजें आनी चाहिए? क्या आपको नहीं लगता है? लगता ही नहीं लगता है। लेकिन हम भारतीय ज्यादा सोचने में टाइम दे देते हैं, करते कम है। मैं बार बार कहता हूं, सोचना नहीं है, करना है। ज्यादा सोचना नहीं है, करना है। सोच इसलिए आता है कि आपको करने के लिए वो चीजें बार बार प्रेरित करती है, करने के लिए वो चीजें बार बार प्रेरित करती है। समझ में आ रहा है कि नहीं आ रहा है? तो इन सभी अप्रोच को आपको दिमाग ध्यान रखना है अच्छे तरीके से, इन सभी अप्रोच को आपको अच्छे तरीके से आपको ध्यान रखना है। मेरी बात समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? यार इतना क्यों आवाज आ रहा है? और मैं एक बार बार अपने दिमाग में क्यों चिपका लो, किसी भी इंसान को आपको प्रूव नहीं करना है। सबसे ज्यादा आपके अड़ोसी पड़ोसी जलते होंगे, आपके रिलेटिव्स जलते होंगे, आपके भाई बहन भी जलते होंगे। मुझसे पूछो, कहते होंगे चल ये आईएएस बनेगी <laughs> इसके पास क्या आईएएस बनना, देख लिया दिल्ली में गई पढ़ने, कहाँ एकदम कंधे से कंधे हाथ में हाथ मिला करके दोनों को मैं देख रहा था, सीपी के पास सेंट्रल पार्क में दोनों घूम रहे थे, पेड़ के किनारे कुछ कुछ कर रहे थे। ये आईएएस बनेगी, ये कभी जो आज तक जो कभी कुछ स्कूल में टॉप नहीं किया, वो कभी पढ़ाई में अच्छी नहीं, ये आईएएस बनेगी। बहुत मजाक उड़ाएँगे, चाहे रिश्तेदार हो चाहे घर के फैमिली मेंबर्स हो, बहुत लोग मजाक उड़ाते हैं। ध्यान रखना, जिंदगी जीने का एक मजा है। जिंदगी लाइफ आया है ये इसलिए कि लोग आपसे जलेंगे, लेकिन जब आप बन जाओगे तो क्या कहेंगे, अरे हाँ मुझे तो विश्वास था ये तो पक्का आईएएस बनेगी। नहीं नहीं, बचपन से पढ़ने में बहुत फोकस थी, बहुत फोकस थी, ये बिल्कुल पढ़ रही थी, नहीं हमें तो पूरा विश्वास था ये तो जरूर बनेगी आईएएस। ऐसे ऐसे लोग होते हैं मेरे भाई।
इसलिए मैं बार बार कहता हूं, जब भी कोई ऐसी बात कहे तो तुम उसको पलट के जवाब मत देना, उसी टाइम मत कुछ कह देना, क्योंकि आपको प्रूव नहीं करना, आपको खुद को अपने आप को इंप्रूव करना है। इंप्रूव कर, अगर तुम डेली का टारगेट नहीं बना रहे हो तो डेली का टारगेट बनाओ। नहीं होता है, मैं एक न एक, एक बहुत कम टाइम के मुश्किल से पंद्रह से बीस दिन के अंदर मैं एक प्रोग्राम लॉन्च करने वाला हूं, जहां पे आपको डेली का टारगेट भी मिल सकता है, टॉपिक वाइज मिल सकता है, कितना पढ़ना है, क्या करना है। कोई भी हो, छठी क्लास से लेकर के पूरे लाइफ टाइम तक जो बच्चा कुछ करना चाहता है, चाहे आप आईएएस बनना चाह रहे हैं, doctors, engineers, SSC, banking, railway, CBI, किसी भी जॉब में जाना चाहते हैं। आवाज आ रही है बार बार पीछे से, वॉइस आवाज आ रही है ना, पीछे से आवाज आ रही है ना? सोनी पांडे के सर किसी भी सब्जेक्ट को शॉर्ट नोट्स कैसे बनाए प्लीज बताइए। ये तो आप बार बार एनसीईआरटी पढ़ने का तरीका मैं बता चुका हूं। बिल्कुल बहुत ही जल्दी हो गई सारी चीजें। Pooja Verma, yes sir, sir मेरा भी डाउट क्लियर कर दो। क्या डाउट है आपका स्वप्निल बताओ। सर एग्जाम से पहले मैथ रीजनिंग के टॉपिक सारे कितने बार रिपीट करने होंगे, अच्छा तैयारी हो जाएगी। आप रिपीट कितने बार करना है वो मेरे ऊपर छोड़ दो। अगर आपके पास पैसा नहीं है, अगर आपके पास पैसा नहीं है तो आप मेरे ऊपर छोड़ दीजिए, वो मेरी जिम्मेवारी है कि इसको कितने दिनों में कब कंप्लीट करना है। जब जब जितनी बार जहां लाइव होती है वहां अटेंड करिए। इसने इसको ऑन कर दिया, क्यों टच किया? कोई बात नहीं, छोड़ दो, जाओ उधर जाओ। Don't touch this, don't touch this, लेके जाओ उधर। ओके सर, कॉम्प्रिहेंशन के लिए पूछ रही हूं, कब से आप नहीं बता रहे हो भाई? कॉम्प्रिहेंशन के बारे में क्या बताऊं सर, आज आपसे बात करके अच्छा लगा। और किसी को कुछ पूछना है या सर टाइम टेबल बनने में दिक्कत, देखो जो भी चीज आपको प्रॉब्लम्स हो रही है, डेली का आठ घंटे पढ़ती हूँ, बाईस में देना है अटेम्प्ट, बहुत अच्छा है, फर्स्ट टाइम में हो जाएगा सर, बिल्कुल हो जाएगा, ईमानदारी से पढ़ो, डेली पढ़ो, डेली पढ़ो, डेली। ये नहीं कि आज आप बारह घंटे पढ़ लोगे, कल आप दस घंटे पढ़ लोगे, फिर आज आठ घंटे, ऐसा नहीं है। एक टाइम रेगुलर बनाओ, रेगुलर पढ़ो।
ठीक है, तो आज हम लोग यहीं पे ऑफ कर दें। करीब हमें लग रहा है कि सर हम लोग काफ़ी टाइम से जुड़े हुए हैं, काफ़ी टाइम से हम लोग बातचीत कर रहे हैं, ठीक है ना। और भी कुछ बातचीत होगी तो हम लोग जरूर व्हाट्सअप का, व्हाट्सअप का नंबर नहीं दे पाया क्या? व्हाट्सअप का नंबर डिस्क्रिप्शन में दिया होगा, टेलीग्राम का भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होगा, unacademy पे भी आप मुझे फॉलो कर सकते हो, उसका भी लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया होगा। और आपके पास नहीं है किसी भी एडमिशंस के रिगार्डिंग कोई भी बात करनी है unacademy पे किसी भी कोर्स के रिगार्डिंग, तो लिख लीजिए मेरा नंबर, व्हाट्सअप के पूछ लिख सकते हैं, eight two eight five seven two seven nine six one, eight two eight five seven two seven nine six one, eight two eight five seven two seven nine six one. ठीक है, ठीक है, क्लियर है? तो कर दें आज वो खत्म कर दे। हाँ, रात में क्लास होगी, बिल्कुल होगी रात में क्लास। कैसा पॉजिटिविटी लग रहा है, पॉजिटिविटी कैसा लग रहा है? मैं सोच रहा हूँ, पूजा वर्मा thank you, मैं सोच रहा हूँ कि आप सभी स्टूडेंट्स के लिए मेडिटेशन की क्लास चालू करूँ, डेली मेडिटेशन की क्लास चालू करूँ अर्ली मॉर्निंग, ऐसे ही कैसा रहेगा, एकदम बैठे हुए बिल्कुल पॉजिटिविटी के साथ। अगर आप कहोगे तो बहुत ही जल्दी, बहुत ही जल्दी चालू करेंगे। ठीक है, ठीक है, ठीक, ओके ओके ओके, ठीक है। तो चलिए आज के लिए बस इतना ही है ना। हाँ लाएंगे, लाएंगे, वो सब भी लाएंगे, ठीक है, ठीक है, चलिए ठीक है। तो चलिए आज हम इस जंगल से आप सभी लोगों को बहुत बहुत thank you, है ना। मिलते हैं फिर कभी किसी और पार्क में, किसी और नदी के किनारे, किसी और स्टेट में, किसी और कंट्री में, ठीक है। Thank you so much, बहुत बहुत मेरा प्यार आप सभी बच्चों के साथ, सभी मेरे भाई बहन के साथ। किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं, चाहे आप स्कूल लेवल के ही क्यों ना हो, और आपको किसी गाइडेंस की दिक्कत हो रही है, ज़रूर आप मेरे साथ जुड़ सकते हो। चाहे आप किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो, चाहे कोई बच्चा के पेरेंट्स अगर आप देख रहे हैं, आपको लगता है कि आपके पास टाइम नहीं है मेरे बच्चों को गाइड करने के लिए, तो आप मुझे अपने बच्चों को गाइड करने के लिए एज ए मेंटोर आप मुझे देख सकते हैं, ठीक है। Thank you so much once again, love you so much, God bless you, take care.